Hello students, welcome back to the channel, Dinesh Sir 11th के admission के लिए अगर आप try कर रहे हैं तो मैं लगातार आपको updates दे रहा हूँ लेकिन फिर भी आपके मन में बहुत सारे सवाल है बहुत सारे comments आप लोग की तरफ से आ रहे हैं अलग-अलग type के जबकि मैंने सब कुछ बता दिया है एके करके अलग-अलग वीडियो में लेकिन कहीं न कहीं मुझे ऐसे लगा कि सारी जानकरी एक ही वीडियो में आपको देना जरू दिये तो हर एक student जो 11th में जाना चाता है उसके लिए admission करने के लिए कितने steps है, क्या-क्या करना पड़ता है और किस तरह से college अलट होगा और college में admission कैसे मिलेगा ये सारी जानकरी के लिए मैं एक ही वीडियो लेके आया है इस वीडियो में आपको A to Z सब कुछ मिलेगा वीडियो में last तक बने रहे हैं पूरा वीडियो देखें नहीं तो फिर आपके questions अधूरे रह जाएंगे तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहां पर जो आपके frequently asked questions है जवाब देने वाला हूं मैं as usual अब सबसे पहले जो है zero round details थोड़ा सा बता दू जो अभी शुरू है यहां पर बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज है कि sir merit list निकल गई है हमें आपने तो बोला 30 तारीक को निकलेगा तो वो zero round की admission शुरू थे जैसे मैंने पहले के वीडियो में बताया था zero round में कौन कोन आते हैं जो in house quota होता है जैसे आप जी स्कूल में 10th में थे उसी स्कूल से attached junior college है 11 वी का उसमें admission लेना चाते हैं तो in house quota minority quota minority मतलब महराश्टरा के अंदर दो type की minority होती है एक होती है religious minority जो धार्मिक होता है जो हिंदू को छोड़के बाकी सब धर में वो इसमें आते हैं और दूसरा होता है linguistic minority महराश्टरा में महराटी को छोड़के बाकी सब linguistic minority में आते हैं तो कुछ colleges religious minority होते हैं जैसे इसमाईल यूसुफ college रिजवी college Muslim minority है उसी तरह से अलग-अलग धार्मिक minority वाले बहुत सारे college है उसी तरह से भाशिक minority यानि linguistic minority बहुत से जगह पर जो गुजराती कोटा चलता है हिंदी माया मारवाडी कोटा चलता है तो ऐसे colleges में सब्सक्राइब कहीं पर गुजराती minority है और आप गुजराती हो तो आप उस college में minority quota में admission ले सकते हो यह process 22 तक होना था अभी भी आप लेना चाते है तो 25 तारीक तक ले सकते हो इसके ताथ तीसरा जो है management quota बहुत सारे जो colleges है उनके पास 5-10% management seat होती है वो donation लेके भरते हैं तो यह हो गया पूरा zero round यह जो zero round से इसके लगबक किसी college ने एक list निकाली किसी ने दो निकाली और इस तरह से list निकल के बहुत से बच्चों का इसमें admission हो चुका है लेकिन जो centralized admission process है उसकी पहली merit list अभी नहीं आई है वो 30 तारीक ऐसा date है उस date को आ सकती है तो अब यह zero round हो गया जिसने भी अभी तक zero round में admission नहीं लिया अगर आपको लगता है कि आपका inhouse जिस school है जिस school में आप पढ़ते थे उसी college में admission लेना है या आपका जो minority है माराटी भाशा को छोड़के ऐसा कोई college nearby है जो minority college है तो वहाँ पर आप ले सकते हो या तो आपको ज़्यादा फीज भर के donation दे के लेना तो management को नहीं हो अगर आपका ऐसा कुछ नहीं तो कोई ज़रूरे नहीं जो minority में नहीं आता कोटा में नहीं आता उस आगे चलके देखते हैं यहाँ पर आप लोग बार-बार मुझे पुछते हैं कि sir provisional general merit list one निकली है आप बोल रहे हो बट इसमें तो मेरा नाम आया ही नहीं है तो बच्चों सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि कितने type की list निकलेगी और आपका नाम कब-कब आएगा तो अभी zero round की list निकलनी थी निकल चुकी है और जो अभी date बढ़ी है उसमें college level पर वो निकलेगा centralized level पर नहीं निकलेगा तो provisional general merit list जो है आज 23 अगस्त को निकली है यह provisional है temporary है इसमें जितने लोगों ने part 1 का form भी भरा है ना part 2 नहीं भरा उनका भी नाम आया है और आप आपके जो marks थे okay जो 10th में आपने score किया था उसके basis पर आपको एक merit number मिला है इस round में आपको college alert नहीं हुआ है यह जो general merit list थी इससे आपको पता जलता है कि मेरा नाम जो है शामिल कर लिया गया centralized admission process में और आपको अब आगे college alert होगा लेकिन जिसने part 2 का form भरा होगा उसी को क्य हो सकता इसमें बहुत से लोगों के नाम में या कुछ details में correction हो तो उन्हें जो है तीन दिन का time दिया गया है 22, 23, 24, 25 यह जो dates है इसके अंदर आपको grievance request भेजना है correction के लिए okay तो वो होने के बाद 25 थारी को final general merit list आएगा final general merit list क्या होगा कि यह untim होगा जितने लोगों ने correction क लिए भेजा था वो सारे correction हो के आजाएंगे जितने लोगों ने part 2 का form lock कर दिया उनका नाम भी रहेगा बट जिसका नाम पहली list में था provisional general merit list 1 उसमें नाम था लेकिन उन्होंने part 2 lock नहीं किया होगा उनका नाम यह final general merit list में नहीं आएगा यहां पर अभी भी college alert नहीं होग कि सर मिचे तो college alert ही नहीं होगा अभी नहीं होना है college आप लोग वीडियो को पूरा देखते ही नहीं है मैं हर वीडियो में पूरी जानकारी देता हूँ बट आप देखते ही नहीं हो पूरा वीडियो देखा करो यार अभी भी यह समझो 25 तारी को निकलता है तो final general merit list 1 आने क लगी खतम हो गया उनके लिए date बढ़ा दी गया 25 तारीक तक उसका इससे कुछ लेना देना नहीं है अगर आपने minority में अपलाई किया था college में एडमिशन नहीं लिया तो भी आप यहां पर eligible है अगर आपने part 1, part 2 form में minority yes तो भी आपको यहां पर admission मिलेगा ऐसा नहीं कि आप पर provisional list आ चुकी है 23 तारीको 25 तारीको final list आएगी जिन लोगों ने part 2 का form lock नहीं किया होगा उनका नाम निकल के final list बनेगी और जिसका नाम final list में होगा उसी को college alert होगा जिस ने part 2 lock नहीं किया है या part 1, part 2 अधूरा बरा है उनको college alert नहीं होगा अब regular round क्या होगा regular round 1 जो 30 अगस्त को शाम को release होगा इसका दोपेर या शाम के time release होगा इसमें क्या होगा आप अपने website पर login करोगे अपनी login ID और password डालके तो आपको एक college alert हुआ दिखेगा आपके login ID में एक college alert हुआ है अब वो जो college alert हुआ है तो आगे क्या करना है यह सब मैं बताने वाला हूँ इसके बाद regular round 2 होगा जो 30 अगस्त को आपको college alert होगा उसके बाद 4 दिन का आपको time मिलेगा उस 4 दिन के अंदर आपको जो college alert हुआ है उस college की website पर जाकर online तरीके से apply करना है form बरना ह document upload करना है fees upload करना है तो आपका admission confirm हो गया अब आपका नाम आगे के list में नहीं आएगा जिसका regular round 1 में नाम नहीं आया होगा उनके लिए regular round 2 होगा उसी तरीके से फिर उसमें भी नाम नहीं आया तो वो regular round 3 के लिए जा सकते हैं जो लोग पूरी तरह से pass है वो लोग regular round 1, 2, 3 म apply कर सकते हैं अभी पीच इसका नाम तीन round में नहीं आएगा तीन round में admission नहीं हुआ वो special round 1 के लिए जा सकता है और उसके बाद एक special round 2 release होता है जो सिर्फ 80-80 के लिए होता है जो बच्चे एक या दूस अबजिक में fail हुए है 10th में उनके लिए specially 80-80 round नाम से होगा special round 2 नाम रहेगा या 80-80 round हैगा वो बच्चे form भर पाएंगे अभी वो बच्चे option form नहीं भर पा रहे हैं part 2 form नहीं भर पा रहे हैं तो 80-80 वालों को ले तो यह इतने सारे round होंगे इसके बाद भी एक round होता था last year तक FCFS round first come first round पहले और पहले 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 वो अभी सल नहीं होने वाल इसके बाद जो बहुत ही questions आप लोग पूछते रहते हैं कि एक बच्चे को क्या क्या करना चाहिए कि अगर एक बच्चा 10th पास हुआ है तो उसे क्या क्या करना पड़ेगा 11th के admission के लिए तो सबसे पहले जो website है 11thadmission.org.in इस website पर बने रहना है यह जो website है सबसे पहले इस website पर आप registration करोगे ओके जैसे आपने किया ही ता जिसने नहीं किया तो सको करना है registration के बाद आप part 1 का form पर होगे बहुत सारे बच्चे जिनका कोई reservation नहीं है caste category वगरे नहीं है other board नहीं है repeater नहीं है ऐसे बच्चे जो एक ही बार में महाराष्ट्रा बूर्ट से पास हुए है म उनका form auto verified होता है या जिसका कुछ documentation है reserve category है caste वगरे अधर बोडे तो उनको guidance center या school से verify करोना पड़ता है उनसे contact करके तो इस तरह से आपको अपना part 1 का form या तो auto verified हो या verified by school या guidance center हो और उसे lock कर देना है जब तक आप verify या lock नहीं होता आपका form तो आपका part 2 form नहीं कुलेगा फिर आपको fill part 2 form करना है part 2 form में आपका option form होता है आप colleges के code select करते stream अगरे सब select करते हैं यह सब होने के बाद part 2 form को भी आपको lock करना है lock नहीं करोगे गडबड हो जाएगा lock करोगे मतलब आपने confirm कर दिया है आपने apply कर दिया है इसके बाद क्या करना होता है कि यह जो part 1 part 2 form इसका जो pdf copy होगा application form का print out जो होता है आप print करके रखो और साथ में उसकी जो pdf copy है वो save करके रखो और पूरा का पूरा form कहीं कहीं अपने mobile या तो computer में save करके रखो क्योंकि आगे चलके college की website पो उसे upload करना पड़ेगा अब जब यह provisional merit list निकली है तो आप अपना general merit number क्या है वो देख लो और अगर आपको लगता है कि मेरे कुछ personal detail में कुछ mistakes है कुछ correction है तो आप grievance request भेज सकते हो correction के लिए और 25 तारी को जो final merit list निकलेगी उसमें corrected data आपका आएगा तो यह आपको steps करने है इसके बाद क्या करना है कि आपको regular merit list 1 जो 30 सितंबर को निकलने वाले 30 अगस्त को निकलने वाली 30 अगस्त को जो regular merit list निकलेगी उसका इंतजार करना है यह जो provisional merit list निकल रही है यह provisional merit list क्या है सिर्फ आपको merit number देगा आपका status आएगा और confirmation होगा कि आपका form submit हो चुगा है completely college जो alert होगा वो regular merit list 1 में alert होगा तो इतने सारे steps आपको करने है तो क या आपने सारे steps की हैं उसका ध्यान रखो अगर की हैं तो ठीक है अगर आपने कोई steps miss कर दिया है तो उस steps को जरूर करें अब इसके बाद आपको क्या करना है after declaration of merit list याने कि अगर merit list declare हो गई समझो general merit list 1 जो है 30 तारीकों उसमें merit list declare हो गई तो क्या क्या हो सकता है देखो कुछ संभाव ना है पहला कैस है कि if college is allotted हो सकता है आपको college allot हो जाए या हो सकता है आपको college allot नहीं हो हो सकता है आपको college allot हो लेकिन पहले number का college allot हो फर्स preference का तो सबसे पहले अगर college आपको allot हो है तो आप उस college में जाके उस college की या तो college में चले जा या उनकी website पर अगर online admission शुरू है तो उस college की website पर जाकर आप admission लेना है आपको document वगर अपलोड करना है fees upload करना है या तो अग दूसरा कि अगर आपको college allot नहीं हुआ जो अभी first merit list निकलेगी general merit list तो अगर college allot नहीं हुआ तो आप next round का wait करो first round में नहीं हुआ तो second round का wait करो second round में नहीं हुआ तो third round का wait करो और क्या कर सकते हो सीधा wait करो तो जो आपने colleges के preference दिये थे 10 college, 5 college, 4 college, 1 college, जितने भी college की list बना रहेगी और उसी के basis पर आपको next round में admission मिलेगा लेकिन अगर आपको लगता है कि मैंने जो college की list बनाई थी मुझे उसे modify करना है उसमें और कुछ colleges add करना या कुछ college delete करना या पूरा का पूरा नए colleges डाल देना है तो वो आप कर सकते हो अपने option form में आपको chance मिलेगा आप login की या website पर option form part 2 खो लिए और उसमें colleges की list modify करके फिर से उसको log कर देजिए अगर आपको जो आपने list बनाई थी उसमें से पहले preference का college मिल गया पहले preference का college मिल गया तो आपको admission लेना जोरूरी है आपको admission लेना ही पड़ेगा अगर पहले preference का college नहीं मिलता तो आपके उपर है admission लेना जोरूरी है लेकिन किसी कारण बस अगर आप वहाँ नहीं लेना चाहते तो आपको रुकना पड़ेगा कब तक रुकना पड़ेगा तीन list जब तक नहीं निकलती तब तक रुकना पड़ेगा त्री merit list निकलने के बाद जब special round 1 चालोगा तब आपको मौका दिया जा सभी round के लिए यही steps follow करना है आपको क्या करना है जिस college में आपका नाम आता है यानि जो college आपको allot होता है उस college की website पर जाना है documents submit करना है form fill करना है और online तरीके से form fees भी fill करना है और कुछ colleges में online facility नहीं होगी तो वहाँ पर offline तरीके से जाके document और fees भर के admission लेना है उसके के website पर एक महीने के बाद लगबग जो है colleges start होंगे lecture start होंगे तब आपको college attend करना होगा हर साल offline colleges lectures होते थे इस साल हो सकता है online lecture पहले शुरू हो तो यह सारे steps है merit list declare होने के बाद अब बहुत सारे जो बच्चे हैं वो बोलते हैं sir मेरे पास cast certificate है मेरा cast है बड़ certificate आने वाला है मिला नहीं है बहुत सारे बच्चे बोलते है sir मेरे पास यह document नहीं है वो document नहीं है मैं कैसे करूँ तो ऐसे बच्चों के लिए undertaking form है यह जो undertaking form है यह आपको download कर लेना है कहां से इस website पर है 11th admission.org.in पर नहीं अगर आपको मिले तो मेरे एक वीडियो बनाया है वो देख लो आ आप दिने sir undertaking form 11th ऐसे डालो कि तो वो वीडियो आ जाएगा उस वीडियो के description से undertaking form download करो उस वीडियो के अंदर मैंने बता है कि किस तरह से undertaking form भरना पड़ता है वो भरो और उसको पहले download करो print ले लो उसको फिर pen से भरो और जो document आपके बात नहीं है उसको tick करके sign कर दो कि मैं यह 3 महिने के अंदर भरो उसमें सब लिखा हुए आपको सिर्फ tick करना है और sign करना है उसको फिर scan करके upload करना है वो सारा process मैंने उस वीडियो में बता है यहां भी description में आपको दे दूँगा कैसे करना है तो यह undertaking form करना अगर आपके पस कोई document नहीं हो बहुत सारे बच्चे mock demo था उसमें bifocal का पूझ रहा था लेकिन part 1, part 2 में bifocal का option नहीं था तो अभी इस साल से क्या किया है कि bifocal में जिसको भी admission लेना है जब उसको general merit list 1, 2, 3 में से जब college अलोट होंगे तो उस college में जाने के बाद जब college की website पर आप form वर होगे college का form वर होगे तो वहां पर subject select करत जहां bifocal subject ही नहीं है तो अब तब आप वहां पर bifocal apply करोगे तो भी मिलेगा ने क्योंकि वह subject वहां सिखाया ही नहीं जाता यह बहुत important बात है जो याद रखना इसके बाद जो अगला steps बच्चे जो question पुछते है कि sir 80, 80 हूँ मैं दस्वी में मुझे एक या दो subject में 80, 80 ह मेरा part 2 का form filling नहीं हो रहा है तो बच्चों आपको बता दूँ कि 3 round तक रुकना है special round जब आएगा तब आपका होगा general merit list जो 1, 2, 3 निकलेगी उसके बाद special round 1 & 2 होगा तो उसमे announce होगा 80, 80 round तो किसी एक round में आपको chance मिलेगा form बरनेगा इसके बाद बहुत सारे बच्चे मु बच्चा जो है उसको अधिकार दिया है कि पहले क्या होता था किसी भी college में आप जो है आपका नाम आया और आप admission नहीं लेना चाहते है तो भी वो college आपका admission ले लेता था फिर आपको next round में allotment नहीं मिलता था अगर आपको समझे उस college में admission नहीं चाहिए लेकिन उस college में क् सरीके से आपका admission consider कर लिया आप गए भी नहीं वहाँ भी तो आपको next round में admission ही नहीं मिला तो ऐसा हो सकता था अभी क्या हो गया है कि SCHD की website पर ऐसा हो गया है कि जब आप admission के लिए request करोगे तभी होगा आप permission दोगे तभी होगा आप उस college अगर कोई college आपका admission लेना चाहता ह है और आपका उस college में जो allotment हुआ है तो उस college को क्या करना पड़ेगा आप से OTP लेना पड़ेगा आप अपने login में जाके OTP लोगे और OTP उस college के officials को दोगे office वाले को वो OTP जब enter करेंगे तभी आपका admission होगा नहीं तो नहीं हो बीना आपके permission के आपका admission कोई नहीं ले सकत है कि sir college का cutoff कैसे पता चलेगा तो website पर जो cutoff है वो पिछले साल का है इस साल के cutoff change होंगे जैसे ही general merit list one लगेगी तो merit list one लगने के बाद ही जो है हर college के cutoff की list जारी हो जाएगी इस website पर वहाँ पर आपको पता चलेगा हर college के अंदर current इस साल का जो पहला list है कितने marks पर close तो मुझे यहाँ मिल सकता है तो अंदाजा एक लगा सकते हो आपको 427 marks है और किसी college में 480 marks पर close हुआ है तो आपको ऐसे अंदाजा मिलेगा कि यहाँ मिलना मुश्किल है इसके बाद एक vacancy की list भी जाईर होती है college की website पर जब general merit list आ जाएगी तीस तारी को one उसके बाद 4 द detail बदानी पड़ती है इस website को कि हमने जो है कितनी seats में से कितनी seats भर ली है तो यह पूरी detail जो है सारे college वाले अपडेट करते हैं CHD की website पर तो एक vacancy list आती है कि कौन से college में कितनी seat अभी भी खाली है तो इससे पता चलेगा कि कौन से colleges की seat पूरी भर चुकी है कौन से colleges में कितनी seat है और cutoff से पता चलेगा कि यहाँ पर cutoff यहाँ कितने माक्स की उपर admission मिल रहा है तो यह बहुत ही important है इसकी detail में लगातार आपको देते रहूँगा उमीद करूँगा कि मैंने अभी जो आपको पूरी जानकारी दे दी है और आपके सारे doubts यहाँ पर clear हो गए फिर भी आपको कुछ doubt अगर आता है तो आप comment में जो है comment डालिए comment section में मैं कोशिश करूँगा उसके उपर video बना कि आपको जानकारी दे तजम रहूँगा जब तक कि हर एक बच्चे का admission ना हो जाए तो इसके लिए आप इस चैनल से connect रहें चैनल को subscribe करके रखें और ज्यादा से ज्यादा आपने दोस्तों में जरूर शेयर करें ताकि आप ही इधर आपके दोस्तों को भी knowledge मिलें और सभी का admission अच्छे college में हो ठ जाए बिजाउ झाया है झेड़ा है उना है ह क्यों में है सब में ऊच्छी का सिर्फ झाल झाल